हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? आई होप आप सब बढ़िया हो गए यार। तो यार आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Google Search में Star Rating वगैरह जो है वो कैसे डिस्प्ले करें। फॉर एग्जांपल के लिए अगर मैं यहाँ पर जाऊँ और गूगल में टाइप करूँ जा करके, सॉरी गूगल जो है वो गलत टाइप हो गया, तो यहाँ पे मान लीजिए मैं गूगल में टाइप करता हूँ डेंटिस्ट इन कानपुर, ऐसे करके मैंने कोई कीवर्ड जो है डेंटिस्ट इन कानपुर, ऐसे कोई कीवर्ड जो है मैंने सर्च मारा। तो जब आप देखोगे जा करके या कोई प्रोडक्ट के बारे में, तो आप देखोगे यहाँ पर जो है देखो कुछ वेबसाइटें आ रही जहाँ पर आपको इस तरीके से जो है वो Star Rating देखने को मिल रही है। ये देख लो, थोड़ा सा गला ख़राब है मेरा कुछ दिनों से ना, तो आवाज़ जो है वो काफ़ी भारी आ रही होगी, तो कोई नहीं, हम सीधे टॉपिक की तरफ चलते हैं यार। तो यहाँ पर आप देखोगे कि जो पोस्ट, जो भी पेज आ रहा है, जो भी इन्फॉर्मेशन आ रही है, इसके साथ आप Star Rating वगैरह जो है वो देखोगे जाके। सेम केस ई कॉमर्स वाली वेबसाइटों में भी होता है कि जब आप कोई प्रोडक्ट वगैरह सर्च मारते हो, मान लीजिए मैं यहाँ पर सर्च मारता हूँ बेस्ट मोबाइल, ठीक है ना, अंडर ट्वेंटी थाउजेंड, मान लीजिए मैंने कोई सर्च मारा जाकर, तो आप देखोगे यहाँ पर ये देखो Star Rating वगैरह आ रही है, ठीक है ना। और भी आप नीचे जाओगे तो कई सारी पोस्ट में, यहाँ तो नहीं दिख रही किसी वेबसाइट में, बट आपको कई सारे प्रोडक्ट में आपने नोटिस करा होगा कि वहाँ पर वेब पेज के साथ साथ जो है साथ में गूगल में सर्च में ही जो है वो Star Rating वगैरह भी आ रही होती है, ठीक है। तो ये वो चीज़ होती कैसे है उसको जो रहा है वो हम समझेंगे जाके विदाउट एनी प्लगइन, हम बिल्कुल कोर कॉन्सेप्ट कोडिंग के थ्रू जो है वो हम समझने वाले हैं। ये कैसे जो होता है, क्या कॉन्सेप्ट लगता है। नॉर्मल केसेस में क्या होता है कि लोग वर्डप्रेस में कोई प्लगइन वगैरह इंस्टॉल कर लेते हैं और भाई Star Rating वगैरह जो है वो दिखने लगती है और Google Search वगैरह में भी Star Rating आने लगती है, ठीक है ना। तो अपने वेब पेज में Star Rating दिखाना और Google Search में Star Rating दिखाना दोनों जो है वो डिफरेंट चीज़ है। वेब पेज के केस में क्या करते हो कि भाई नॉर्मल आप कोई एच टी एम एल टाइप का कोड लिख देते हो, जैसे कि आप मैं डब्ल्यू थ्री स्कूल में गया जा करके ना, और यहाँ पर आप देखोगे ये Star Rating वगैरह डिस्प्ले हो रही है ना, तो ये कोड अगर आप चिपका देते हो तो आपके वेब पेज वगैरह में जो है वो Star Rating आप डिस्प्ले कर सकते हो, प्रोग्रामेटिकली भी डिस्प्ले कर सकते हो ना। बट वेब पेज में Star Rating दिखाने का मतलब ये नहीं होगा कि जो है Google Search में भी ऑटोमेटिक आपकी Star Rating वेब पेज से उठा के वो दिखाने लगेगा। उसके लिए भाई आपको सहारा लेना पड़ेगा भैया। यहाँ पर आप जाओगे, इसको हम बोलते हैं sigma dot O R G website है। यहाँ पर आपको एक सिग्मा मार्कअप होता है जो कि सर्च इंजन के लिए ही आप डिफाइन करते हो कि पेज में कौन-कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें है कि आपका सर्च रिजल्ट जो है वो कैसे दिखना चाहिए। इसी सेम चीज़ के ऊपर आपको गूगल के ऑफिशियल डेवलपर वाले में भी आपको मिल जाएगा, जिसमें भी ये रिव्यू स्निप्ट करके यहाँ पर जो है वो आर्टिकल लिखा हुआ है और इसको नाम दिया गया है भाई structured data, गूगल के लिए structured data का नाम दिया गया है। तो यहाँ पर इन्होंने डिटेल में समझाया हुआ है किस तरीके से जो है वो आप अपने सर्च रिजल्ट में चीज़ों को और बेटर तरीके से दिखा सकते हो। अगर भाई गूगल के सर्च रिजल्ट में, जैसे कि मैंने पहले यहाँ पे कीवर्ड टाइप करा हुआ था जिसमें Star Rating वगैरह आ रही थी ना, ये मान लीजिए मैंने यहाँ पे टाइप करा था, ठीक है, डेंटिस्ट इन कानपुर ना, तो आप यहाँ देखोगे जब भी यार किसी भी मान लीजिए किसी कोई रिजल्ट आ रहा है, रिजल्ट के साथ Star Rating वगैरह दिख रही होती है ना, और मान लीजिए कई कई सारी पोस्ट ऐसी हैं जिसमें वो यहाँ पर, ठीक है ना। तो कई सारी पोस्ट ऐसी होती है जिसमें Star Rating नहीं दिख रही है और आपकी पोस्ट में मान लीजिए Star Rating दिख रही है ना, तो एक यूजर का कह सकते हो कुछ ट्रस्ट फैक्टर होता है, क्योंकि यार आज के ज़माने में जानते हो ई कॉमर्स वेबसाइट में लोगों को ना शॉपिंग करते टाइम पे भी यार वो रेटिंग बहुत ज़्यादा देखते हैं। तो अगर एक Star Rating अच्छी खासी आपकी आ रही होगी ना, तो यार उस केस में क्या यूज़र का उस पर क्लिक करने का चांस ज़्यादा बढ़ जाता है, तो CTR वगैरह जो है वो ज़्यादा अच्छे से इंप्रूव हो सकता है। और CTR इंप्रूव होगा तो ऑटोमेटिकली आपको पता है कि आपका जो रैंकिंग है वो ऑटोमेटिकली इंप्रूव होगा जा करके। तो ये कुछ कॉन्सेप्ट रहता है, इसलिए लोग structured data पे भी ध्यान देते हैं। बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है कि आप बिल्कुल structured data मतलब Star Rating दिखाने लगोगे तो भैया आप टॉप पे रैंक करने लगोगे, वो वाली चीज़ नहीं, बट एक लुक एंड फील काफ़ी अच्छा आता है। एक गूगल को भी लगता है कि हाँ यार आप जो है वो सर्च इंजन फ्रेंडली जो है अपने पेज को बना रहे हो, ठीक है ना। तो ये सारे जो चीज़ें हैं वो रहती है जा करके। तो ये तो था यार कुछ ओवरव्यू। अब हम चलते हैं यार कि ये चीज़ एक्चुअली में कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से होती कैसे है। तो जैसे मैंने आपको दिखाया यहाँ पर गूगल एक रिव्यू वाला इसने दिया हुआ, और यहाँ पर आपको इन डेप्थ डिटेल चाहिए तो आपको जाना पड़ेगा सिग्मा डॉट ओ आर जी में। यहाँ पर हर तरीके की जो भी आपको सिग्मा बनाना चाहे वो ब्रेडक्रम्ब बनाना हो, बहुत सारी चीज़ों के, चाहे वो article point, point of view से बनाना हो ना, बहुत सारी चीज़ों में। बट आज के वीडियो में फिलहाल हम समझने वाले हैं सिर्फ Star Rating के बारे में कि Star Rating जो है वो Google Search में कैसे डिस्प्ले होती है जाकर के। तो अब आप देखोगे इसका हम जो मेन नाम होता है वो होता है एग्रीगेट रेटिंग, ठीक है ना। अब इस एग्रीगेट रेटिंग के नीचे अंदर ना बहुत सारी प्रॉपर्टीज आती है, आइटम रिव्यू, ठीक है, किस टाइप का आइटम है भाई, आइटम रिव्यू में कोई प्रोडक्ट भी हो सकता है, कोई प्लेस भी हो सकता है, कोई बिजनेस इंफॉर्मेशन भी हो सकती है, जैसे कि बिजनेस डायरेक्टरी वाली वेबसाइट होती है, जस्ट डायल, सुलेखा वगैरह हो गई जाकर ना, तो कुछ भी हो सकता है यहाँ पर। इसमें इन्होंने नीचे एग्जाम्पल के तौर पर दिखाया भी हुआ है, और इतनी सारी प्रॉपर्टी होती है जो कि आप अपने अकॉर्डिंगली सेट कर सकते हो। कुछ एसेंशियल होती है और कुछ को जो है वो आप जो है वो स्किप कर सकते हो। एसेंशियल वाली आप देख सकते हो भाई, यहाँ पर जो ये जो है रिव्यू काउंट कितना है, ठीक है ना, रेटिंग काउंट कितना है, रिव्यू काउंट कितना है, रेटिंग की वैल्यू कितनी है, ये जो है ये कुछ एसेंशियल जो है वो प्रॉपर्टीज रहती है जो आपको डिफाइन करनी ही पड़ेगी अगर आप जो है वो Star Rating वाला कॉन्सेप्ट Google Search में दिखाना चाहते हो। तो अब हम चलते हैं भाई थोड़ा नीचे। अब आप देखोगे यहाँ कई सारे जो है वो एग्जाम्पल दिए गए। अब एग्जाम्पल में इसको डिस्प्ले करने के, इसको अपने पेज में ऐड करने के कई तरीके होते हैं, जिसमें कि एक आपका है माइक्रो डेटा, जिसमें कि आप सिंपल सा जो आपका एच टी एम एल कंटेंट चल रहा है ना, उसी में ही इस तरीके के जो है वो आप प्रॉपर्टीज ऐड कर सकते हो टैग के अंदर। इसको हम एट्रीब्यूट भी बोलते हैं, ठीक है। जैसे डिव के अंदर आपने ये एट्रीब्यूट ऐड कर दिया, ये एट्रीब्यूट ऐड कर दिया। अभी हम थोड़ा सा और समझेंगे चल के डिटेल में ना। तो एक तो ये तरीका होता है, फिर एक ये तरीका होता है, ठीक है ना, ये भी कुछ प्रॉपर्टी के तरीके ही है। और आप यहाँ पर जाओगे तो एक होता है जेसन एल डी, आपको बहुत बड़ी वेबसाइटों में कुछ इस तरीके का ही मिलेगा। इसमें क्या होता है कि भाई जो भी है डेटा उसको लिया, उस एरे को जेसन में कन्वर्ट करा, या डायरेक्टली जेसन को जो है वो पेज के कहीं टॉप में जा करके हेडर हेड के अंदर सेक्शन के अंदर जो है वो डिस्प्ले कर दिया जाके, और गूगल ऑटोमेटिकली यार इस तरीके का जो एक जेसन वाला फॉर्मेट उसको देख के समझ जाता है कि हाँ यार मेरे को जो है वो इस जो सर्च रिजल्ट में इसको किस तरीके से इस पेज को जो है वो डिफाइन करना है, कितनी Star Rating वगैरह आ रही है, ठीक है ना। आप ये भी नोटिस करते होगे कि Google Search में जो है वो जो भी आप जब भी कोई बंदा कोई चीज़ सर्च मारता है ना तो साथ साथ पोस्ट के साथ बगल में उसकी इमेज भी आ रही होती है उसी वेबसाइट से, तो वो तो खैर कुछ हद तक गूगल ऑटोमेटिकली उठा लेता है जा करके, बट आप उसको अगर डिफाइन कर दो तो, तो जो आप इमेज डिफाइन करोगे गूगल जो है सर्च रिजल्ट में वही इमेज को जो है वो छोटा सा करके दिखाएगा जाकर, ठीक है ना। तो इस तरीके का कुछ कॉन्सेप्ट रहता है। तो सबसे सिंपल तरीका तो होता है भाई माइक्रो डेटा, सबसे सिंपल मेथड जो होता है, बहुत ईजी यूजर फ्रेंडली तरीका है, इसको आप आसानी से यूज कर सकते हो। मान लो आप कोई कस्टम वेबसाइट डिजाइन कर रहे हो, ठीक है ना, तो आप बहुत आसानी से इस कॉन्सेप्ट को जो है वो यूज कर सकते हो जाकर के। अब फॉर एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया गया, यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है एक बिजनेस का, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे जब बिजनेस का एग्जाम्पल दिया गया तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो एक मेन डिव होगा, मेन डिव के अंदर यहाँ पर एक आइटम, यहाँ पर एक आइटम, यहाँ पर एक आइटम स्कोप करके लगाया गया, ठीक है, एक टैग, एक एट्रीब्यूट, ठीक है। फिर यहाँ पर दिया गया आइटम टाइप, आइटम टाइप में आपने डिफाइन कर दिया भाई किस टाइप का जो है वो कंटेंट है या किस टाइप की जो आप कह सकते हो वो जिसमें आप रेटिंग वगैरह जो है वो डिस्प्ले करने वाला हो। तो यहाँ पर आपने डिफाइन कर दिया भाई एक रेस्टोरेंट, ठीक है, यहाँ पे एक बिजनेस भी होता है, ठीक है, ऐसे कई सारे होते हैं, आपको नीचे एग्जाम्पल मिल जाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ देखोगे यहाँ पर ये चीज़ हो गया जाकर के, फिर जो भी बिजनेस का नाम है इसमें एक आइटम प्रॉपर्टी डाली गई नेम, ठीक है ना, यहाँ पर जो है वो बिजनेस का नेम दे दिया गया जाकर के। फिर यहाँ पर आइटम प्रॉपर्टी डाली गई एग्रीगेट रेटिंग, जो कि हमारा मेन ऑब्जेक्टिव है, यहाँ पर आइटम प्रॉपर्टी डाली गई एग्रीगेट रेटिंग। अब एग्रीगेट रेटिंग के अंदर क्या डाला गया, यहाँ पे फिर से यहाँ पर आप देखोगे जाकर के इसकी जो आइटम टाइप के अंदर देखो यहाँ पे जो मेन आइटम टाइप है वो है रेस्टोरेंट, उसके अंदर में फिर से यहाँ पर रेटिंग को डिस्प्ले करने के लिए यहाँ पर जो आइटम टाइप डाला गया है वो डाला गया एग्रीगेट रेटिंग, उसके अंदर दो वैल्यू प्लेस करी गई है। फर्स्ट स्पैन के अंदर देखोगे रेटिंग वैल्यू कितनी है, फोर दे दी गई। अब यहाँ पर दूसरी है रेटिंग काउंट कितनी है, क्योंकि कई सारे देखो देखो एक तो होता है भाई कितनी रेटिंग, मान लो यहाँ पर एक यहाँ पर डिफाइन और चीज़ करनी चाहिए थी जिसको हम बोलते हैं मैक्स, एक तरीके से कह सकते हो बेस्ट रेटिंग जिसको हम बोल सकते हैं। यहाँ पर आपको एक पैरामीटर मिल जाएगा, देखो बेस्ट रेटिंग, तो ये होगी, इसके अंदर मैक्सिमम वैल्यू जाती है कि पाँच में से चार, ठीक है ना, तो वो भी आप यहाँ पर डिफाइन कर, कर सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप देखोगे रेटिंग वैल्यू यहाँ पे फोर दी गई है, रेटिंग काउंट कितने लोगों ने रेट करा हुआ है वो टोटल नंबर ऑफ काउंट, जैसे रिव्यू का काउंट नहीं होता कि पाँच सौ लोगों ने रिव्यू करा है, तो दो सौ पचास लोगों ने जब इसको रिव्यू करा है तो उसकी जो एवरेज रेटिंग है वो बन रही है भाई चार, तो यहाँ पे इसकी रेटिंग वैल्यू दे दी गई है यहाँ पे चार। फिर ऐसे ही नॉर्मल जो भी आपकी जो भी मतलब यहाँ पे जब से रेस्टोरेंट था तो उसका एड्रेस वगैरह का ये जो है वो स्ट्रक्चर वगैरह डिफाइन करा गया है, ठीक है ना। तो ये तो इतनी खैर इंपॉर्टेंट चीज़ अभी तुम आप इसको ना लेके चलो, आपके लिए जो हमारा इस वीडियो में मेन पर्पस था वो था इतना, जिसको आपको समझना है कि ये प्रॉपर्टी आपको जो है वो अपने जो भी प्रोडक्ट है उसके साथ इंक्लूड करनी पड़ेगी जा करके।
तब इस तरीके की जब आप यहाँ पर आप Star Rating डिस्प्ले करें ना करो, बट आप ये प्रॉपर्टी अगर हिडन लेवल पे भी करते हो ना, मैंने देखा कई सारी वेबसाइटों का जब वेब पेज आप ओपन करते हो ना तो उसमें Star Rating वगैरह नहीं डिस्प्ले हो रही है, बट आप जब सर्च रिजल्ट में देखोगे जाके तो वहाँ Star Rating डिस्प्ले हो रही होती है। तो वो कुछ इस तरीके से ही जो है वो कर देते हैं, या तो डायरेक्टली ये लगा देते हैं तो वेब पेज में दिख रही होती है, नहीं तो क्या है एक जेसन के वाले फॉर्मेट में जो है ये जेसन एल टी जो देख रहे हो ना, वहाँ पर जा करके जो है वो वेब पेज में हेडर के अंदर जाकर के जो है वो एग्रीगेट रेटिंग करके इस तरीके से जो है वो कुछ डिफाइन कर देते हैं। तो वो वेब, जो वेब पेज का जो भी डिटेल होती है, चाहे वो ब्लॉग पोस्ट हो, चाहे तो वो आप कोई बिजनेस डिटेल हो जाकर, वो एज अ रेटिंग के तरीके सर्च रिजल्ट में जो है वो डिस्प्ले होता है जाकर के। तो अब यहाँ तक तो आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा, ठीक है ना। और आप नीचे देखो काफी सारे एग्जाम्पल दिए गए, यहाँ पर देखो प्रोडक्ट का लिया गया एग्जाम्पल कि प्रोडक्ट के साथ कैसे जो है वो रेटिंग को इंक्लूड करा गया। देखो यहाँ पर भी एग्रीगेट रेटिंग ली गई है, सेम उसी तरीके से जो है वो कॉन्सेप्ट चल रहा है, ठीक है। रेटिंग वैल्यू दी गई, रेटिंग काउंट दी गई और यहाँ पे ऑब्लिक फाइव लगा दिया गया। इसी में एक स्पैन डिस्प्ले करके आप जो है वो, वो जो ऊपर आ रहा था ना बेस्ट रेटिंग, वो भी आप सेट कर सकते हो और वर्स्ट रेटिंग भी आप सेट कर सकते हो कि मिनिमम कितनी रेटिंग है और मैक्सिमम कितनी रेटिंग के बीच में रहना है। और ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि रेटिंग आप पाँच के हिसाब से डिफाइन करो जाकर के। आप यहाँ पर जो आपका बेस्ट रेटिंग था, जो यहाँ पर आपको एक टैग दिख रहा है ना, यहाँ पे इस जगह पर आप जाओगे ना बेस्ट रेटिंग वाला ना, अभी मैं अभी करके भी दिखाता हूँ प्रैक्टिकली आपको भी थोड़ा सा मैं एक ओवरव्यू दे दूँ आकर के। वीडियो लंबा होगा बट वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगा, आपको कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अच्छी नॉलेज मिलेगी सर्च इंजन में किस तरीके से जो है वो आप अपने डेटा को जो है वो और अच्छे तरीके से जो है वो प्रेजेंट कर सकते हो, जो भी आपका वेब पेज का डेटा होगा। तो अगर आप बेस्ट रेटिंग वगैरह डिफाइन करते हो तो बेस्ट रेटिंग के अंदर आपने दिखा डिफाइन कर दिया भाई टेन, ठीक है ना, और रेटिंग वैल्यू आपकी जो भी होगी तो गूगल फिर उसको टेन के पॉइंट ऑफ व्यू से ही जो है वो दिखाएगा जाकर। ऐसा नहीं कि भैया रेटिंग जो है वो पाँच फाइव ऑब्लिक में ही दिखेगी, पाँच में से भैया जो है वो तीन मिला जाकर गया मिला, आप दस में से आठ वाला कॉन्सेप्ट भी जो है वो बना सकते हो, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। बस आपको ये जो टैग है यहाँ पर जो आपको देखना है वो सब आपको इस्तेमाल करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर आप देखोगे दूसरा एग्जाम्पल जो आपको था ये प्रोडक्ट का एग्जाम्पल था। फिर आप यहाँ पर जाओगे कई सारे एग्जाम्पल दिए गए, यहाँ पर आप जाओगे ये भी देखो एक प्रोडक्ट का एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है ना। यहाँ पे फिर जाते हैं, यहाँ पे देखो एक वेब पेज का एग्जाम्पल दिया, पूरे पूरे वेब पेज में भी जो है वो आप रेटिंग डिस्प्ले कर सकते हो। यहाँ पे भी देखो पूरे पूरे वेब पेज को लिया गया, आइटम प्रॉपर्टी पूरा पूरा वेब पेज डिस्प्ले कर दिया गया, जिसमें सीधे उन्होंने बॉडी टैग के अंदर ये जो चीज़ है डिफाइन कर दी हुई है। अब आप यहाँ पर जब जाओगे तो आप यहाँ देखोगे एग्रीगेट रेटिंग वगैरह जो दी है ना, उसके अंदर सेम वही दो वैल्यू पास करी हुई है, ठीक है ना, रेटिंग वैल्यू और रेटिंग काउंट। तो ये जो थे ये कुछ एग्जाम्पल थे। ऐसे ही आपको गूगल का जो डेवलपर वाला है वहाँ पर भी आपको कुछ एग्जाम्पल देखने को मिल जाएंगे। देखो यहाँ पर जो आप जाओगे ना इसके माइक्रो टर्म, तो यहाँ पर भी इन्होंने एक, एक रिव्यू का एग्जाम्पल लिया, क्योंकि रिव्यू में भी रेटिंग ऐड होती है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे जो है वो देखो यहाँ पर भी एक प्रोडक्ट का एग्जाम्पल मिल जाएगा जाकर। तो इसी को ही मैंने कॉपी पेस्ट करके एक जो था यहाँ पर इसी ये यहाँ से जो ऊपर वाला एक था ना उसको मैंने कॉपी पेस्ट करके डाला कोड पेन वाली जो एक वेबसाइट है ना वहाँ पर मैंने एक ऐसा देखो यहाँ पर डाला जाकर। अब इसमें थोड़ा सा हम जो है वो कलाकारी करके देखते हैं कैसा क्या रिजल्ट मिलता है जाकर के हमें। तो यहाँ पर देखो मैंने एक नॉर्मल सा उठाया रेस्टोरेंट वाला ही जो कोड था उसका उठाया, यहाँ पर हमारी एग्रीगेट रेटिंग वगैरह जो है वो सेट होकर के आ रही है। और ऐसे ही नॉर्मल एक, एक कह सकते हो एक रेस्टोरेंट की डिटेल यहाँ नीचे डिस्प्ले हो रही है। इस पेज को जो है मैंने सेव कर लिया। अब गूगल का ना एक टूल होता है जो कि है भाई ये, ठीक है ना, रिच रिजल्ट टेस्ट करके टूल होता है। ये सब लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसकी मदद से आप बहुत इजी तरीके से चेक कर सकते हो कि जो आपने वेब पेज में structured data बनाया है वो सही डिस्प्ले हो रहा है या नहीं सही डिस्प्ले हो रहा है, कोई एरर वगैरह तो नहीं आ रही, और जो भी एरर वगैरह आ रही है उसे जो है वो आप ईजी तरीके से जो है वो फिक्स कर सकते हो। तो अब मैंने इसका जो जो यहाँ पे मैंने कोड यहाँ पे सेव करा था ना, इसका मैंने फुल मोड यहाँ पे ओपन कर लिया, ठीक है। अब इसी को मैं यहाँ पर इस तरीके से लूँगा, ठीक है ना, और यहाँ पर डालूंगा और देखूंगा भाई हमें जो है वो क्या रिजल्ट मिलता है। हम इसको करते हैं भाई टेस्ट, ठीक है ना। अब हमने इसका जो है वो टेस्ट चला दिया। अब टेस्ट में हम देखते हैं कि यार हमारी फीचर जो स्निप में जो डिटेल थी, अब यहाँ देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा है not all markup is eligible for rich text, मतलब कुछ ना कुछ जो है वो एरर है। क्या एरर है वो अभी हम देखते हैं चल करके। अब आप देखोगे यहाँ पर सारी एरर और वार्निंग्स वगैरह आ रही है, ठीक है। इमेज वाली फील्ड नहीं मिल रही, मिसिंग एड्रेस मिल रहा है, ठीक है ना। काफ़ी सारी चीज़ें जो है मिसिंग, क्योंकि मैं इसमें भी काफ़ी सारा कुछ चेंज कर रहा था ना। देखो रिव्यू रेटिंग वैल्यू देखो इसने उठा ली हुई है, रिव्यू काउंट उठा लिया हुआ है जा करके, ठीक है ना। ऐसे करके देखो उसने जो है काफ़ी सारी डिटेल जो है वो उठा ली हुई है, बट अभी हमारे में कई सारी फील्ड जो है वो मिसिंग है, तो वो सारा यहाँ पे देखो एरर दे रहा है। वापस से मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, क्योंकि मैं इसमें कुछ चेंजेस वगैरह कर रहा था ना, तो उसमें मैंने काफ़ी सारी चीज़ें चेंज कर दी होगी। तो यहाँ से माइक्रो डेटा जो है वो हम उठाते हैं। तो ऐसे ही आप यहाँ से जो है एक स्ट्रक्चर पॉइंट ऑफ व्यू अपने अकॉर्डिंगली कॉपी कर सकते हो, ठीक है। जो भी तरीके का आपका प्रोडक्ट है या आपका ब्लॉग पोस्ट है उसके अकॉर्डिंगली जो है वो आप मार्कअप वगैरह जो है वो बना सकते हो जाकर के। तो मैं यहाँ से कंप्लीट इसको लेता हूँ यहाँ से ऐसे। अब इसको मैं जो है अभी सेव करके देखता हूँ। यहाँ पे मैंने इसको सेव कर दिया, ठीक है, ये सेव हो गया। और वापस से जो है उसको टेस्ट को जो है वो हम रिफ्रेश करते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको कर दिया टेस्ट को रिफ्रेश। अब हम देखते हैं कि भाई क्या हमारी एरर आती है, क्या एरर नहीं आती, क्या हमारा मार्कअप जो है बिल्कुल सही डिस्प्ले हो रहा है। अब आप यहाँ देखोगे जो रिव्यू स्निप्ट है, जो हमारा एग्रीगेट रेटिंग वाला रहा, उस पर देखो हमारा टिक मार्क आ गया, मतलब ये बिल्कुल जो हमारा एग्रीगेट जो रेटिंग वाला जो दिखना है वो बिल्कुल सही आ रहा है। उसमें जो भी पैरामीटर चाहिए थे, रेटिंग वैल्यू जो कि एसेंशियल चीज़ है, और टाइप टाइप, ठीक है ना, टाइप में हमारा जाएगा एग्रीगेट रेटिंग के बारे में हम बात कर रहे थे, ठीक है। तो जो भी हमारी रेटिंग वैल्यू है वो परफेक्टली आ रही है, रेटिंग काउंट हमारा परफेक्टली आ रहा है, तो ये ओके है। अब जो बिजनेस डिटेल थी, जो कि लोकल बिजनेस जो कि हमने रेस्टोरेंट लिया था, उसमें कोई एक चीज़ मिसिंग जा रही है। क्या मिसिंग जा रहा है इसमें? मिसिंग जा रहा है भाई इमेज, कि इस कोड में कहीं पर भी इमेज नहीं डिफाइन करी हुई थी, ठीक है। और देखो जब आप यहाँ क्लिक करते हो तो आपको पूरा यहाँ पे हाईलाइट होकर भी दिखा देता है भाई कि कहाँ पर किस तरीके से जो है वो क्या आपका जो डेटा जो है वो बन रहा है, ठीक है ना। यहाँ पे आप देख रहे हो इस तरीके से जो है वो कुछ बन रहा है। तो इसको हम यहाँ पे से यहाँ पे कट करते हैं, तो हम एक इमेज भी ले लेते हैं। देखो ये इमेज वाला देखो उन्होंने ऑफिशियल जो देखोगे यहाँ पर भी उन्होंने नहीं लगाया हुआ था, ठीक है ना। बट हम यहाँ देखते हैं कहीं ना कहीं उन्होंने इमेज वाला जो है वो यूज़ करा होगा करके। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा फाइंड करते हैं, ठीक है। ये आप देखोगे यहाँ पर एक प्रॉपर्टी जो है इमेज वाली लगी है, तो ये जो इमेज वाली है वो हम यहाँ से उठाते हैं और अपने कोड में जो है वो हम ऐड करते हैं। कहीं पे भी आप ऐड कर सकते हो, जो भी आपकी इमेज होगी रेस्टोरेंट की कोई फोटोज वगैरह होगी ना, और नहीं हो तब भी यार आप क्या, क्या करना है, यहाँ पे एक डमी फोटो ऐड कर सकते हो, ठीक है ना। डमी फोटो नहीं, एक ब्लैंक टाइप की आती है ना, नो अवतार करके आती है, तो वो फोटो आप ऐड कर सकते हो, तो आपकी एरर वगैरह जो है वो दूर हो जाएगी जाकर, ठीक है। तो अभी तो यहाँ ये फोटो देखो ये लोकल से कहीं से उठाएगा, लोकल से तो है नहीं, तो हम कहीं चलते हैं डमी इमेज वाली वेबसाइट पर, ठीक है। यहाँ से हमें एटलीस्ट डमी इमेज मिल जाए जा करके, ठीक है। तो यहाँ पर हम गए, देखो कितनी सारी डमी इमेजेस वगैरह आ रही ना, तो यहाँ से हम कोई सर्वर से ही जो है वो डमी इमेज वगैरह जो है वो ले लेंगे और उससे करेंगे। तो ये एक बढ़िया वेबसाइट है लीवोपोन वाली ना, तो यहाँ से हमको काफ़ी बढ़िया जो है वो डमी मिल जाती है। मैं यहाँ से ये जो है ये इमेज का पाथ जो है कॉपी कर लेता हूँ। अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो आप देखोगे इमेज वगैरह जो है वो डिस्प्ले भी होती है इस तरीके से। तो अभी फ़िलहाल जो है वो टेस्टिंग के लिए हम यहाँ पर जो है वो एक इमेज का सोर्स लगा देते हैं। अब हम वापस इसको सेव करते हैं, देखते हैं हमारा परफेक्टली जो है रिव्यू स्निप रेस्टोरेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से बन रही है कि नहीं बन रही, हमारा रेटिंग वगैरह जो है वो डिस्प्ले होगा या नहीं होगा जा करके। तो हम फिर से चलते हैं अपने भाई अपने टेस्टिंग वाले टूल पे, इसको वापस से रिफ्रेश करते हैं और देखते हैं भाई अब जो हमारा कोड है वो सही दिख रहा है। तो ये बढ़िया चीज़ है, काम करते जाओ और साथ साथ जो है इस टूल की मदद से प्रॉपर तरीके से जो है वो टेस्ट करते जाओ कि Google Search के लिए structured data दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। आप देख रहे हो बिल्कुल बढ़िया था, हमारा ग्रीन सिग्नल जो है वो आ चुका है, page is eligible for rich result, ठीक है ना। अब आप देखोगे हमारा जो लोकल बिजनेस वाला था वो भी हमारा जो है बिल्कुल भाई टिक मार्क वगैरह चल रहा है। देखो यहाँ पर उसने डिटेल ऑटोमेटिकली उठा ली है, इमेज के अंदर इमेज आ रही है, नेम के अंदर नेम आ रहा है और एग्रीगेट रेटिंग वाला जो कॉन्सेप्ट था तो वो भी हमारा आ रहा है। तो अब जो ये जो रिजल्ट है ये बिल्कुल परफेक्टली बन चुका है कि जब भी ये रिजल्ट गूगल में डिस्प्ले होगा तो रेटिंग के साथ डिस्प्ले होगा। और ये रेटिंग आप यूजर से भी ले सकते हो, मैनुअली भी सेट कर सकते हो, जैसा जैसा चाहो वैसा कर सकते हो। गूगल तो भाई structured data के हिसाब से जो है वो डिटेल उठा रहा होता है। देखो एड्रेस, वेबसाइट का नाम, सब कुछ इसने जो है वो उठा लिया है करके, और ये आपको रेटिंग रेटिंग का सिर्फ यहाँ पे दिखाई दे, दे रहा है, ठीक है ना। तो ये जो था यार ये कुछ कॉन्सेप्ट था। और आप यहाँ पर देखोगे ना प्रीव्यू रिजल्ट, एक आपको और भी चीज मिलेगी यहाँ पे प्रीव्यू रिजल्ट। तो प्रीव्यू रिजल्ट में आप देख सकते हो कि कैसा जो है वो गूगल में आपका जो है वो रिजल्ट दिखाई देगा। इसको यहाँ पे मैं भैया बोर्ड को जो है वो कर देता हूँ, यहाँ से हटा देता हूँ। अब आप देखते हैं भाई प्रीव्यू रिजल्ट, ये देख लो आपका प्रीव्यू रिजल्ट देख लो कुछ इस तरीके से आएगा। देखो विथ रेटिंग यहाँ पर जो है चीज दिखाई दे रही है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर हमने बिजनेस टाइप की बात करी थी तो इस तरीके से दिखाई दे रही है, ठीक है ना। अगर आप एक ब्लॉग पोस्ट में चीज़ें सेटअप करोगे, एग्रीगेट रेटिंग वाला कॉन्सेप्ट लगाओगे, तो वो वैसे ही जो आपका एक पोस्ट टाइप का आता है उसके नीचे जो है वो Star Rating वगैरह आएगा जाके। तो ये देखो ये सारा जो था वो एक कोडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से रेटिंग वाला कॉन्सेप्ट Google Search में डिस्प्ले करने वाला एक कॉन्सेप्ट था। इसको आप और एक्सप्लोर कर सकते हो, बहुत सारा यहाँ पर कोड दिया गया है, ये सिग्मा डॉट ओ आर जी है। बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके के आप सर्च रिजल्ट में किस तरीके से जो है वो रिजल्ट को बेहतर तरीके से लुक एंड फील के पॉइंट ऑफ व्यू से दिखा सकते हो, जिससे आपकी जो है यार वो CTR बढ़ेगी। ये जो बड़ी बड़ी बिजनेस या जो बड़ी बड़ी कंपनीज वगैरह होती हैं ये बहुत ज़्यादा ध्यान देती हैं इस तरीके की चीज़ों का। जैसे कि यार जब मैंने आपको अभी रिजल्ट में दिखाया ना कि जो डॉक्टर से रिलेटेड वेबसाइट है, प्रैक्टो करके जो वेबसाइट है वो आ रही थी ना। अब वापस से मैं यहाँ पे लिखता हूँ डेंटिस्ट इन कानपुर, तो देखो जैसे प्रैक्टो करके वेबसाइट थी ना, तो भाई इनका तो कॉन्सेप्ट ही रहता है भाई, ये देखो ना ये डॉक्टर से ही रिलेटेड वेबसाइट है, तो भाई ये जो रेटिंग है वहाँ से देखो इनको यहाँ पे दिखाएंगे तो काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट जो है वो पड़ता है जा करके, ठीक है, यूज़र के पॉइंट ऑफ व्यू से।
जस्ट डायल भी देखो रेटिंग दिखा रहा है, तो ये सब ऐसे ही दिखा रहा है। बट आप इनका कोड देखोगे जाकर तो ये जेसन वाला सिस्टम यूज़ कर रहे हैं। आप जो है वो नॉर्मल अगर आपको नहीं समझ में आ रहा इतना डीप लेवल में कोडिंग का आइडिया, तो आप सिंपल सिंपल सा क्या कर सकते हो, आप माइक्रो डेटा वाला कॉन्सेप्ट ले सकते हो। इसमें सिर्फ इस तरीके से जो है वो एट्रीब्यूट वगैरह ऐड करने हैं और एग्रीगेट रेटिंग के लिए सिर्फ जो मेजर चीज़ है वो इतनी है, ठीक है। Property aggregate rating, item scope डाल दिया, आइटम टाइप में आपने डिफाइन कर दिया कि भाई हम जो है वो एग्रीगेट रेटिंग के बारे में बात कर रहे हैं, जो भी रेटिंग की वैल्यू वो डिफाइन कर दीजिए। और, और आपको बहुत सारे जो पैरामीटर लेने हैं जैसे कि वर्स्ट रेटिंग, ठीक है ना, ये देखो जिसमें आप मिनिमम वैल्यू सेट कर सकते हो और बेस्ट रेटिंग में आप मैक्सिमम वैल्यू सेट कर सकते हो। ये दोनों चीज़ें अगर आप और ले लोगे तो आप रेटिंग को भी और ब्रॉड लेवल पे लेके जा सकते हो कि भाई बीस में से कितना रेट करा गया, इस तरीके से जो है वो कुछ कॉन्सेप्ट चलता है। तो काफ़ी डिटेल में यार हमने जो इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करा, कुछ प्रैक्टिकल भी चीज़ें जो है वो करी जा करके। यूट्यूब में मेरे को कोई बहुत ज़्यादा जो है वो ऐसा इतना डीप लेवल में वीडियो नहीं मिल रहा था ना, तो मैंने सोचा थोड़ा सा जो है हम इस टॉपिक पर डिस्कस करते हैं। आई होप आपको यार कुछ इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। अगर कहीं पे कुछ कंफ्यूजन या रह जाता है ना तो आप कमेंट करके बताना। ऐसी एक वीडियो में हम ब्रेड क्रम ब्रेड क्रम के बारे में भी समझेंगे, क्योंकि ब्रेड क्रम वगैरह भी जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है रेटिंग, आप कह सकते हो यार कि गूगल में रैंकिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ना यार, तो उसमें कई सारे लोगों के में सर्च कंसोल वगैरह में एरर वगैरह भी आ रही होती है ब्रेड क्रम वगैरह के, तो वो structured data अगर आपने सही नहीं बनाया हुआ है तो वहाँ पे तुरंत एरर दे देता है। किसी भी तरीके अगर आपने यहाँ पे structured data सही नहीं बनाया होगा, सिग्मा सिग्मा वगैरह में एरर कर रखी होगी, तो सर्च कंसोल में स्पेशली structured data के लिए भैया के नीचे कॉलम आता है, वहाँ पर जो भी आपकी एरर वगैरह है वो डिस्प्ले करती रहती है। तो उसके बारे में भी जो है वो हम किसी और वीडियो में समझ लेंगे जाके। तो भाई आज का वीडियो था वो यहीं तक था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी यूजफुल इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को जो है वो आप सब्सक्राइब मार सकते हो। मिलते हैं भाई हम अगले किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए भाई धन्यवाद।